दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि चलते फिरते, उठते बैठते, सीढ़ियां चढ़ते समय घुटनों में तेज दर्द होता है, जॉइंट्स में बहुत पेन होता है, जिससे ना कोई काम अच्छे से कर पाते हैं और शरीर में अलग से कमजोरी होती है। जी हाँ, शरीर में कमजोरी की वजह से बॉडी पेन होता है, हाथ पैर दर्द होते हैं। इसके पीछे कई वजह होते हैं दोस्तों। इसका मुख्य वजह है शरीर में calcium की कमी, न्यूट्रिशन की कमी, पोषक तत्वों की कमी। दोस्तों, आजकल हर किसी के शरीर में calcium की कमी बड़ी तेजी से हो रही है। एक समय ऐसा था जहां हमारे बड़े बुजुर्ग काम करते नहीं थकते थे, लेकिन आज के समय में हर किसी के शरीर में किसी न किसी जगह पर दर्द रहता ही है। वैसे जोड़ों में, घुटनों में दर्द होने का वजह सिर्फ calcium की कमी ही नहीं होता, इसके और भी वजह होते हैं। दूसरा वजह है शरीर में वात का बढ़ जाना। जी हाँ, वायु का बढ़ जाना। आयुर्वेद में बताया गया है कि वात से संबंधित लगभग 80 से 85 रोग होते हैं और उसमें से एक रोग है घुटनों में दर्द, जोड़ों में दर्द, टांगों में दर्द। जी हाँ, तो आज के इस video में मैं आपको एक बहुत ही जबरदस्त होम रेमेडी बताने वाला हूं, जिसका इस्तेमाल करके आप शरीर में calcium की कमी को दूर कर सकते हो। जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, कमर में दर्द, हाथ पैर में दर्द, sharirik kamjori को दूर कर सकते हो। तो चलिए इस रेमेडी को बनाना कैसे है देखते हैं। इस उपाय को बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट आपको लेना है, वो है दोस्तों खसखस, जिसे पॉपी सीड्स भी कहते हैं। यह आपको किसी भी मसाले के शॉप में मिल जाएगा। यह एक तरह का मसाला होता है। यह अच्छी सेहत के लिए बहुत ही पावरफुल है। इसके अंदर भरपूर मात्रा में आयरन, कैल्शियम, फाइबर, पोटेशियम और फोलेट जैसे तत्व पाए जाते हैं। इसके प्रयोग से शरीर में calcium की कमी पूरी हो जाती है। जोड़ों में, घुटनों में दर्द, हाथ पैरों में दर्द, मसल्स में अकड़न, टांगों में अकड़न, जकड़न, इस तरह की प्रॉब्लम में आराम दिलाता है। इसके साथ ही ये डाइजेशन को भी इंप्रूव करता है। शरीर में होने वाली कमजोरी दूर होती है। शरीर में खून की कमी नहीं होने देती। स्किन के लिए, बालों के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा भी इसके बहुत से फायदे हैं। अब आपको इसमें अगला इंग्रेडिएंट लेना है, वो है दोस्तों makhana. Makhana खाने से हमारे शरीर को बहुत फायदा मिलता है। यदि आप डेली मखाने का सेवन करेंगे तो आपको इतना फायदा होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। इससे हमारा शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है, हड्डियां मजबूत होती है, हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ाता। इसके अलावा डाइजेशन सिस्टम मजबूत होता है और डाइजेशन सिस्टम सही होने से हम बहुत सी बीमारियों से बचे रहते हैं। इसका कमाल का फायदा यह है दोस्तों कि makhana अगर आप वात प्रकृति के हों, कफ प्रकृति के हों या फिर पित्त प्रकृति के हों, सभी लोग ले सकते हैं। मखाने का सबसे अच्छा फायदा यह है कि इसे किसी भी प्रकार के लोग खा सकते हैं। बड़े बुजुर्ग, स्त्री पुरुष, सभी लोगों के लिए फायदेमंद है। और इसके अलावा makhana एंटी एजिंग होता है, जो उम्र से पहले आपको बूढ़ा नहीं होने देगा और लंबे समय तक जमा रखेगा। अब इस उपाय को बनाने के लिए आपको लेनी है दूध, और दूध के फायदों के बारे में आप अच्छी तरह जानते ही होंगे। हमें बचपन से दूध पिलाया जाता है ताकि हम हमेशा हेल्दी रहें। और वैसे भी आप किसी भी उम्र के पड़ाव में हो, अगर आप बच्चे हों, जवान हो, मिड एज में हो या बूढ़े हो गए हों, हर किसी को दूध जरूर पीना चाहिए। दूध दोस्तों हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। वो क्यों होते हैं? क्योंकि दूध एक संपूर्ण आहार माना जाता है। इसमें पौष्टिक तत्वों का खजाना होता है। बहुत से साग सब्जियां ऐसी होती हैं जिसमें कुछ विटामिन नहीं मिलते हैं जो दूध में मिलता है, जैसे कि vitamin B twelve. Vitamin B twelve सिर्फ दूध में पाया जाता है, दूध वाली चीज़ों में पाया जाता है या फिर नॉन वेज मांस मछली में पाया जाता है। और इसी विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से हमें बहुत से रोग होते हैं। नसों से संबंधित जितने रोग होते हैं, नसों में दर्द होना, नसों की कमजोरी होना, ये विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होती है। तो इसलिए अगर आप वेजिटेरियन हैं तो दूध हमेशा पीना चाहिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो भी दूध वाली चीज़ों को डाइट में शामिल करना चाहिए। और इसके अलावा रात को दूध पीने से हमें नींद भी बहुत अच्छी आती है। अगर आपको नींद की प्रॉब्लम है तो जो मैं रेमेडी बता रहा हूँ, इस रेमेडी को अगर आप प्रयोग में लाओगे तो आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी। खसखस दोस्तों नींद लाने में बहुत ही हेल्प करता है और हमारे स्ट्रेस को कम करता है। तो करना क्या है आपको कि आपको एक गिलास दूध गर्म करने के लिए चढ़ा देना है। उसमें डालना है आपको एक चम्मच खसखस और एक मुट्ठी makhana. हाँ, makhana और खसखस डालकर इसे अच्छे से बॉयल होने दें। आपको मध्यम आंच में इसे लगभग पाँच से सात मिनट तक बॉयल होने देना है और मिठास के लिए आप चाहें तो उसमें मिश्री मिला लीजिए। अगर आप डायबिटिक हैं तो बगैर मिश्री का इसे ले सकते हैं। ये पीने में आपको स्वादिष्ट लगेगा। इसके अलावा अगर आपको गठिया, अर्थराइटिस या फिर जोड़ों से संबंधित, हड्डियों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो इसमें चुटकी भर हल्दी भी मिला दें। और हल्दी भी आपको घर पर पिसा हुआ होना चाहिए, यानी कि आप बाजार से गांठ वाली हल्दी लाइए और घर पर पीसकर उस पाउडर का इस्तेमाल करें। बाजार में मिलने वाला ज़्यादातर पाउडर जो होता है दोस्तों सिर्फ कलर छोड़ता है, उसके औषधीय गुण तो पहले से निकाल लिए जाते हैं, यानी कि उसमें जो तेल होता है उसे पहले से निकाल लिया जाता है, जिसका फ़ायदा हमें नहीं मिलता। इसलिए बहुत से लोग अभी हल्दी वाले दूध पीते हैं और बोलते हैं कुछ फ़ायदा नहीं मिला। अरे भाई, हल्दी वाले दूध में आप कौन सा हल्दी इस्तेमाल करते हो, ये भी तो आपको देखना होगा। तो इसलिए आप गांठ वाली हल्दी का इस्तेमाल करें या फिर कच्ची हल्दी का इस्तेमाल करें। तो इस दूध को आपको रात को सोने से आधे घंटे से एक घंटे पहले पी लेना है और इसे पीने के बाद कुछ पाँच सात मिनट वॉक कर लीजिए, उसके बाद सो जाइए। आपको नींद बहुत अच्छी आएगी और बहुत गहरी नींद आएगी और जब आप सुबह उठोगे बहुत फ्रेश फील करोगे। इसके अलावा दोस्तों इस दूध को पीने से आपकी इम्यूनिटी भी मजबूत होगी, इम्यूनिटी बूस्ट होगी। आपको इस मखाने को चबा चबा कर खा लेना है और दूध को भी पी लेना है। तो दोस्तों इस तरह से आप दूध को प्रयोग में लाते हो तो कभी भी sharirik kamjori नहीं होगी, अंदरूनी कमजोरी नहीं होगी, यानी कि अंदर की कमजोरी। पुरुषों और महिलाओं दोनों की बात कर रहा हूँ, दोनों में ही अंदरूनी कमजोरी होती है और मैं किस कमजोरी की बात कर रहा हूँ आप समझ रहे होंगे। इस तरह की तकलीफ आपके शरीर में नहीं आएगी और आपका जो शादीशुदा लाइफ है उसमें चार चांद लग जाएगी। इसके अलावा ये आपको लंबे समय तक जमा रखेगा, हाथ पैर घुटनों में दर्द की समस्या नहीं होगी, बदन दर्द की समस्या नहीं होगी, स्किन में चमक आएगी, बाल आपके हेल्दी हो जाएंगे, स्ट्रेस को ये दूर कर देगा और शरीर आपका हमेशा हेल्दी रहेगा। तो इसका प्रयोग जरूर करके देखिएगा। आप रोजाना ना कर सको तो हफ्ते में, वीक में तीन दिन जरूर करना, और करना तो लगातार करना, ऐसा नहीं कि एक दो बार पी लिया उसके बाद भूल गए, तो आपको फायदा कैसे दिखेगा। आपको किसी भी रेमेडी को आप अगर आप फॉलो करते हो तो लगातार करोगे तो ही फायदा मिलेगा। आयुर्वेद से दोस्तों अगर आपको जड़ से किसी भी रोग का इलाज करना हो, बीमारी का इलाज करना हो, तो आपको लगातार इसे लेना होगा, लगातार आपको फॉलो करना होगा, तभी आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। ये एलोपैथिक दवाइयों की तरह नहीं है। और दूसरी चीज, इस रेमेडी का आपको किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होगा, बल्कि आप जो पेन किलर खाते हो, एलोपैथिक दवाइयाँ खाते हो, इसका तो नुकसान ही नुकसान है, भविष्य में बहुत तकलीफ झेलनी पड़ेगी। इसलिए कभी भी hath pair dard, बदन दर्द हो तो ये पेन किलर दवाइयाँ आपको नहीं लेनी है। जितना ज़्यादा हो सके दवाइयों से दूर रहो। आप सिर्फ घरेलू नुस्खों को अपनाओ और खुद शिक्षित हो जाओ, अपना इलाज खुद कर सको, इतना नॉलेज गेन कर लो। तो आज के इस video में बस इतना ही दोस्तों। video जानकारी कैसी लगती है, हमारी video कैसी लगती है, आप हमें कमेंट्स कर बताना। और इतना आपने प्यार दिया, इतना सपोर्ट किया, इसके लिए मैं तहे दिल से आपको धन्यवाद कहता हूँ। शुक्रिया, thank you.